नमस्क्कार दोस्तो स्वागत है आपका WK NEWS में खबर है राहूल गांधी के साथ में BJP के छिड़े संग्राम को लेकर जिसमें BJP ने अब राहूल गांधी पर तगड़ा हमला बोला है उन्हें मीर जाफर कहा है और साथ ही कहा है कि शहजादा नवाब बनना चाहता है ये बात कहिए सम्भित पात्रा ने बाकाइदा प्रेस कांफरेंस करने आये थे जिस तरीके से संसद में राहुल गांदी के बोलने और नहीं बोलने को लेकर और लंदन में उनका जो वक्तब वे हुआ उसे लेकर माफी मांगने को लेकर जो लगातार विवाद हो रहा था उसी मामले को लेकर सम्भित पात्रा ने ये नया हमला बोला है और कहा है माफी तो उन्हें मांगनी ही पड़ेगी संबित पात्रा का उबयान सुरवाएं लेकिन उससे पहले आपको याद दिला दें कि अमित शाहा ने जब एक निजी टीवी चैनल में जाकर इंटरव्यू दिया था और कुछ न कुछ समस्या का समधान निकल जाएगा लेकिन एक बार फिर बीजेपी ने अपना स्टैन्ड किलियर कर दिया है कह दिया है कि माफी तो मांगनी ही पड़ेगी लेकिन इस दोरान जिन शब्दों का इस्तुमाल किया उन शब्दों की अब काफी चर्चा हो रही है राहूल गांधी को आज के दोर का मीरजापर बताया है और साथ ही कहा है कि शहजादा नवाव बनने चला है क्या कुछ कहा है समित पात्रा ने आपको सुनिए यह निवेदन करेंगे कि आप हिंदुस्तान आएए और हिंदुस्तान की डेमोक्रसी की रक्षा के लिए आप हिंदुस्तान के इंटर्नल मैटर्स में प्रवेश करिए उसमें घुसपैट करिए अगर UK से और US से राहूल गांधी लंदन में बैठकर इस प्रकार का डिमैंड करेंगे तो स्वभाविक रूप से देश इसे एक बहुत ही सहज भाव से ग्रहन नहीं करेगा और एक पॉलिटिकल पार्टी होने के नाते विश्व की सबसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो लोकतांत्रिक तरीके से जनता के आशीरवाद के माध्यम से चुनी गई हो यह भारतिय जनता पार्टी का करतव यह है कि सडक में भी और सदन में भी इस विशय को उठाए हमारा सपष्ट मानना है कि यह विशय नहीं है यह शडियंत रहे दिस जस्ट नॉट रांडम इश्यू दिस अ कॉंस्पिरिसी अ कंसिस्टेंट कॉंस्पिरिसी बाइद कॉंग्रेस पार्टी और गांधी फैमिली क्योंकि यह पहली बार इस प्रकार से जाके लंदन में कह र जाएंगे माफी तो उन्हें मांगना ही पड़ेगा हम मंगवा के ही रहेंगे मैं आपको याद दिलाओं इसी प्रकार से राहूल गांधी एरोगेंटली कह रहे थे 2019 में कि सुप्रीम कोट में हम माफी नहीं मांगेंगे राफेल की केस में कान पकड़ करके मौखिक रूप से माफी मांगनी पड़ी I am sorry I regret यह राहूल गांधी जी को हिंदुस्तान के सर्वोच्चन यायले सुप्रीम कोट में कहना पड़ा और सुप्रीम कोट के ततकालीन CGI उससे satisfy नहीं हुए और उन्होंने कहा नहीं केवल मौखिक रूप से कहने से कि I regret यह उचीत नहीं होगा आपको एक एफिडविट सब्मिट करके शमा याचना करनी होगी और देश की राजनीती में राहूल गांधी वो नेता बने जिन्होंने लिखित रूप से एफिडविट सब्मिट करके सुप्रीम कोट में कान पकड़ते हुए माफी मांगा कि मैंने जूट बोला था मैंने जंता के बी सुप्रीम कोट में माफी मांगना पड़ा था और आज पार्लमेंट में सदन के पटल पे संसद में माफी मांगना पड़ेगा आप सोच सकते हैं यह विशय कितना गंभीर है लंदन में जाना और लंदन में कहना विश्व के एक बहुत बड़े भूखंड में जहां पहले ड इस्व की शक्तियां हैं जो डेमोकरसी की पहरेदार हैं तथा कथित डेमोकरसी के पहरेदार हैं the so-called protectors of democracy Europe and United States of America why are they oblivious ये शांत क्यों है ये चुप क्यों है why don't they protect the democracy in India मतलब this is an open invitation ये एक खुला निमंत्रन है कि आप आईए और भारत वर्ष के आंतरिक लोकतंत्र में आप आके घुस्पैट करिए और आप हमें नेता बनाईए what is the difference between a Manish Shankar Ayer और राहुल गांधी ये Manish Shankar Ayer और राहुल गांधी में क्या difference है Manish Shankar Ayer पाकिस्तान जाते हैं और पाकिस्तान में आवान करते हैं कि हमें मोदी को हटाना होगा हमें इस सरकार को गिराना होगा आईए पाकिस्तान और हम कॉंग्रेस पार्टी मिलके काम करेंगे सल्मान खुर्शीद बतौर विदेश मंत्री चाइना में जाके चाइना में जिस प्रकार से प्रस्तुती करण करते हैं चाइना की वंदना करते हैं और भारत को कम आँक के आते हैं वो अभी हमने देखा है और आज राहुल गांधी लंदन में जाकर नियोता देकर आते हैं विदेशी ताकतों को कि आप आकर हमें बचाईए और राहुल गांधी को आगे बढ़ाईए दिस इस नथिंग शॉट अफ वाट मीर जाफर डिड़ मीर जाफर ने जो किया था नवाब बनने के लिए आप सबको पता होगा मीर जाफर नवाब बनना चाहता था और नवाब बनने के लिए उसने East India Company की मदद ली थी East India Company हिंदुस्तान में प्रवेश करके मीर जाफर के साथ कड़ी हुई और उसके बाद जो हुआ वो और आप और हम सब जानते हैं अंग्रेजो का शाशन अंग्रेजो का शाशन अंग्रेजो का शाशन It would not be an aberration to say that राहूल गांधी is a present day मीर जाफर of इंडिन पॉलिटी जो उन्होंने लंदन में किया है वो ठीक वही किया है सहजादा नवाब बनना चाहता है और सहजादे ने इस्ट इंडिया कमपणी की मदद मांगी है नवाब बनने के लिए कि तुम मुझे नवाब बनाओ मैं तुम्हें 24 परगना भेट करूँगा मैं तुम्हें हिंदुस्तान का एक टुकड़ा भेट करूँगा मीर जाफर ने बंगाल में 24 परगना उसने भेट किया था इस्ट इंडिया कमपणी को और उसी 24 परगना के माध्यम से इस्ट इंडिया company और अंग्रेजी हुकूमत हिंदुस्तान में प्रवेश करती है history repeats itself the present day मीर जाफर of Indian polity राहूल गांदी has to apologize मीर जाफर को माफी माँगनी ही पड़ेगी इसका कोई दूसरा और विकल्प नहीं है राहूल गांदी यहां तक गिर सकते हैं कि वो लंदन की भूमी में बैठ करके भारत के investigative agencies को deep state करार दे सकते हैं कि these are the deep states just as Pakistan has ISI फीक उसी प्रकार इंडिया में deep state democracy के उपर हमला कर रहा है राहूल गांदी जो present day मीर जाफर है वो यहां तक गिर सकते हैं कि लंदन में बैठ कर वो कह सकते हैं कि जो Indian institutions है जिसका role democracy को protect करना है चाहे वो media हो चाहे वो judiciary हो यह आज constrained है यह आज उन्मुक्त नहीं है मुक्त नहीं है committed judiciary क्या होती थी यह आप इंदिराजी के जीवनी में पढ़िये किस प्रकार से आपातकाल के पश्चात और आपातकाल के दौरान judiciary के साथ खिलवाड Congress Party ने किया था what is committed judiciary इसकी पूरी chapter आज available है it is a matter of research just because the सहजादा wants to become नवाब सहजादे को नवाब बनना है Congress Party में आज लोकतंत्र शेश नहीं है Congress Party जनता जनारदन हिंदुस्तान के जनता जनारदन के आशिरवाज से सहजादे को नवाब नहीं बना सकती है इसलिए दूसरे देशों में जाकर सहजादे प्लीड करते हैं कि मुझे नवाब बनना है तुम मेरी मदद करो ये नहीं चलेगा सहजादा ये नहीं चलेगा आज आपको माफी मांगनी ही पड़ेगी आपने कहा कि हमारी माइक्स ओफ कर दी जाती है डेमोक्रिसी डास नॉट एग्जिस्ट राहूल जी आखड़े लेके आएं हैं आज आज आप पार्लामेंट आएं आपके आखड़े जो बारती जनता पाटी आज बता रही है इन आखड़ों पे गौर फर्माएं एटेंडेंस शीट को देखें राहूल जी का एटेंडेंस पार्लामेंट में 52 परसंटेज है जबकि नैशनल एवरेज 79 प्रतीशत है और स्टेट जहां से राहूल गांधी MP है अर्थात केरल केरल का आउसत 84 परसंटेज है केरल के MP जो है वो 84 परसंटेज पार्लामेंट आत और आप कहते हैं कि हमारे माइक ओफ कर देते हैं आपका एटेंडेंस ओफ है साहब माइक तो ओन है दूसरा आकड़ा participation in debates democracy debates and discussion they are the pillars of Indian constitution अगर democracy में debate नहीं होगा discussion नहीं होगा तो democracy का कोई मतलब नहीं है कोई माइने नहीं है democracy की आत्मा debate होती है और राहूल गांधी ने मात्र 6 debates में participate किया है अब तक कि इस session में मतलब 2019 से national average 41 का है और state average 68.2 केरल से जहां से वो MPA वायनाड उस state का average 68.2 percentage है कितने सवाल राहूल गांधी जी ने पूछे हैं सवाल तो आप विदेश की भूमी में पूछते हैं पार्लेमेंट में कितने सवाल पूछे हैं राहूल गांधी ने 2019 से 2023 तक मात्र 92 बयानबे सवाल पूछे हैं जबकि national average 163 163 की है और state average केरल का average 216 216 की है आप सवाल पूछते नहीं है आप डिबेट में discussion में भाग लेते नहीं है because you have nothing to debate you don't participate in the parliament आपकी attendance यहां सबसे कम है because you feel that unfortunately quote unquote unfortunately you are a member of parliament वो तो एक बगल में जैराम रमेश बैटे रहते हैं जो कान में बोलते रहते हैं वरना उनके मुख से तो सत्थ निकली गया था कि अन फॉर्चुनेटली आप में में फॉर्चुनेटली आफ ट्रैवलिंग फॉर्चुनेटली वो एक फॉर्ण कनट्री के टुरिस्ट के रूप में देखे जाते हैं उनको अगर बोल जाया कि सबसे बड़ा फॉर्चुन क्या है तो सबसे बड़ा फॉर्चुन वो कहेंगे हिंदूस्तान के विरोध में विदेश में बोलना ये सबसे don't request not as BJP but Hindustan के एक साधारन जनता के रूप में यह आदेश देते हैं यह demand करते हैं कि you have to apologize आपको माफी मांगना ही चाहिए और मांगना ही पड़ेगा क्योंकि आपने Hindustan को अपमानित किया है Hindustan को बदनाम करने का काम किया है और यह अधिकार आपको Hindustan की जनता ने नहीं दिया है धन्यवाद कोई सवाल हो तो अवस्य पूछे तो कुल मिलाकर समीत पात्रा के इस हमले को आप किस तरीके से देखते हैं क्योंकि लगतार गतिरोज जारी है बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच और इसे ही लेकर जो बजट सत्र चल रहा था उसका दूसरा चलन उसमें काम नहीं हो पा रहा है लगतार दोरों तरफ से ये रश्चा किसी जारी है जिसमें कॉंग्रेस पार्टी कहती है कि अडानी के मुद्धे को लेकर जेपी सी बनाई जाए जाच करवाई जाए जबकि बीजेपी की तरफ से कहा जाता है कि राहुल गांधी ने रधनन में जाकर जो किया उसके लिए वो माफी मांगें लेकिन इस बीच ये बीजेपी ने साफ कर दिया है कि माफी तो मांगनी ही पड़ेगी आप बीजेपी के इस नए हमले को मीर जाफर वाले को कैसे देखते हैं कि क्या आपको भी लगता है कि राहुल गांधी आज के दौर के मीर जाफर हैं क्या आप भी बीजेपी के इस बय आप